नमस्ते दोस्तों, आज फिर हम लाए हैं किचन की अजीबो गरीब tips and tricks. वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, कोई भी जानकारी मिस मत कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, फॉलो कीजिएगा। तो आते हैं हम हमारी पहली टिप्स के ऊपर और मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा कि आप दुनिया के किस कोने से मेरा वीडियो देख रहे हैं। सबसे पहले बात आती है हाथों में जब हम वियर करते हैं इस ब्रेसलेट को, तो ब्राइडल्स को जब हम पहनाते हैं तो इसे असेंबल करने में वास्तव में बहुत ज़्यादा परेशानी आती है और मुझे यकीन है कि इस परेशानी से हर लेडीज़, हर गर्ल्स जूझ रही है। आपको कुछ नहीं करना है, डबल टेप का यूज़ करना है। डबल टेप की हेल्प से यह इजीली क्विक फिस्ट हो जाएगा, इतने अच्छे से फिक्स हो जाएगा कि आपकी ये जो ये प्रॉब्लम है पूरी तरीके से सॉल्व हो जाएगी। क्योंकि जब भी हम कहीं इसे पहनते हैं तो हम इतना इरिटेट हो जाते हैं क्योंकि बिल्कुल अनकंफर्ट फील कराता है हमें। ऐसा लगता ही नहीं है कि हमने कोई ज्वेलरी पहनी है, ऐसा सिर दर्द हो लगने लग जाता है इस प्रकार से जब हाथों में हम इसे पहनते हैं। तो आपको डबल टेप का यूज़ करना है। जब आप डबल टेप से इसे चिपका दें, जहाँ जहाँ भी आपको लग रहा है कि डबल टेप चिपकाना है पूरे हाथों में इस ज्वेलरी के लगाने के लिए, देखिए मैं हिला के हाथ दिखा रही हूँ, बिल्कुल भी ये नहीं कर लिख रहा, लेकिन बीच में ये जो लर है इसमें मुझे थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कि थोड़ा सा लगाना चाहिए, तो मैंने इसमें भी लगा दिया। इस प्रकार से आप लगा दें और पहने और मज़े करें, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आपको ये टिप्स कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। आते हैं हमारी अगली टिप्स के ऊपर। दोस्तों, बरसात का सीज़न हो या फिर हम कभी-कभी गीले हाथ भी लगा देते हैं माचिस के ऊपर, जिससे हमारी माचिस के अंदर सीलन आ जाती है और हमारी माचिस की सारी तिलियां ख़राब हो जाती है। तो चिंता ना करिए, आपकी माचिस में अगर सीलन आ भी गई है तो आपको थोड़े से चावल के दाने उसमें डाल देना है, या फिर कोई ऐसी दाल या सीड्स जो नमी को सोख सके, ऐसे सीड्स, ऐसे बीज इसके अंदर आपको डाल देना है, तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और आप पहले से डाल के रखेंगे तो इसमें नमी आएगी ही नहीं। आते हैं हम हमारी अगली टिप्स के ऊपर दोस्तों। दोस्तों, जब भी कभी हमें लहसुन, हरी मिर्च, अदरक या फिर मिक्सर हमें नहीं चलाना हो तो खलबत्ते के अंदर हम इन्हें कूटते हैं और कूटते कूटने के दौरान हमें कुछ प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। वो प्रॉब्लम आप अभी इस वीडियो में देखेंगे। इसके पहले आप मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। देखिए मैंने कूटा ना, कूटते से ही हरी मिर्च बाहर आकर गिर गई या फिर कुछ पार्टिकल जैसे लहसुन भी बाहर आकर गिर गई। तो ऐसा ना हो, कूटते समय कोई भी पार्टिकल्स बाहर आकर ना निकले, उसके लिए आपको क्या करना है मैं वो भी बता देती हूँ आपको। आपको लेना है आधा चम्मच नमक और नमक इसके अंदर आपको डाल देना है।
जी हाँ दोस्तों, जब आप नमक इसके अंदर डाल देंगे फिर आप चाहे कितनी भी तेज़ी से कूटेंगे आपका कोई भी मटेरियल बाहर आकर नहीं गिरेगा। और साथ ही साथ नमक पानी भी छोड़ता है, तो नमक डालने से ये बहुत जल्दी पिस जाएंगी, बहुत जल्दी कूट जाएंगी, आपकी सब्ज़ी बनाने के लिए रेडी हो जाएंगी। तो आपको मेरी ये टिप्स कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। आप देश के किस कोने से मुझे देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा और मेरे वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। अब आते हैं हम हमारी अगली टिप्स के ऊपर। दोस्तों, हम कभी मार्केट जाते हैं तो इस प्रकार की पॉलीथीन बैग ले जाते हैं। अगर थोड़ा बहुत सामान हमें चाहिए रहता है या थोड़ा बहुत सामान हम लेने जाते हैं इस प्रकार की पॉलीथीन, फिर हम क्या करते हैं, पैसे इस पॉलीथीन के अंदर डाल देते हैं। तो जो पैसे होते हैं पॉलीथीन की बिल्कुल तले पर चले जाते हैं, ऊपर रहते नहीं हैं। अब हमने अगर एक दो सामान लिया वहाँ तक तो ठीक है, हमने पैसे निकाल कर दे दिए, लेकिन एक दो सामान लेकर हम बैग में रख देते हैं और पैसे नीचे ही रहते हैं। फिर हम अगेन कोई सामान खरीदते हैं, हमें पैसे देना रहते हैं, तो नीचे हाथ हमारा जा नहीं पाता और हमें अनकम्फर्ट फील होता है। तो इस प्रकार का पर्स हमारे घर में आसानी से अवेलेबल होता है ज्वेलरी वगैरह का। तो आपको सेफ्टी पिन से इसे सबसे ऊपर की ओर अटैच कर लेना है, तो ये आपका बैग परफेक्ट रूप में रेडी हो जाएगा। आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। जब भी आप कोई सामान खरीदे इसमें से पैसे निकाल कर आप दे सकते हैं। आते हैं हमारी अगली टिप्स के ऊपर। इस टिप्स के बारे में अपनी राय ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, मैं आपको ये बता दूं कि आपको कोई टिप्स और tricks पता हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा, मैं उसे वीडियो में ज़रूर लागू करूंगी, ज़रूर फॉलो करूंगी, ज़रूर ट्राई करूंगी। देखिए दोस्तों, हमारा बेलन कभी गीला होता है और हम उस गीले बेलन से रोटियां बेलने लगते हैं तो हमारी रोटियां जो होती है चिपक जाती हैं, बनती नहीं हैं। और अगर हम बेलन के ऊपर आटा लगाकर उसे सुखाते हैं तो वो जो आटे के दाग हैं या धब्बे हैं रोटी के ऊपर चिपक जाते हैं और हमारी रोटी सुंदर नज़र नहीं आती और अच्छी भी नहीं बनती। तो आपको क्या करना है, धीमी आंच पर या तेज़ आंच पर, जैसी भी आपकी उस समय सिचुएशन रहे, आपको जल्दी रहे तो तेज़ आंच के ऊपर भी आप बेलन को अच्छे से सेक लीजिएगा, जिससे जो उसमें पानी है वो पूरा जल जाएगा, बेलन नहीं जलेगा, आपको डरने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। उसके बाद आप रोटी बेलिएगा, आपकी रोटी परफेक्ट बेलेगी, चिपकेगी भी नहीं, आपकी सारी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। आती है बात अगली टिप्स की दोस्तों, लहसुन। लहसुन जो है हम हर सब्जियों में खाना पसंद करते हैं और कुछ लोग तो बहुत ही ज़्यादा लहसुन खाना पसंद करते हैं। अब बात आती है लहसुन को छीलने की, तो लहसुन को छीलने से ना सारे नाखून ख़राब हो जाते हैं, वो तो ठीक ही ठीक है, लेकिन लहसुन जब गीली हो, नई नई लहसुन निकली होती है और गीली होती है तो उसे छीलना बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्ट होता है, हमारे सारे नेल्स ख़राब हो जाते हैं। तो आपको क्या करना है, बरसात के मौसम में और ठंड के मौसम में गैस के ऊपर तवा रख देना है और तवे के ऊपर इसे दो से तीन मिनट सेक लेना है ताकि इसके अंदर जो भी मॉइस्चर हो वो सारा निकल जाए। मॉइस्चर निकल जाएगा तो ये इजीली छिलके इसके हाथों से मसलने से ही निकल जाएंगे। लेकिन गर्मी के सीज़न में तो आप क्या कीजिएगा, हल्का सा इसके ऊपर तेल लगाकर इसे धूप में रख दीजिएगा। तेज़ धूप में ये ऑटोमेटिक ही सारे छिलके निकल जाएंगे, आपको हाथों से ज़्यादा प्रेस करने की भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। ये देखिए मैंने प्रेस किया और बहुत ही इजीली छिलका निकल गया। ऐसा हम तब करते हैं जब हमें ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, यानी कि अगर हम लहसुन का अचार डालें, ज़्यादा मात्रा में हमें लहसुन छीलना है, या फिर डेली हम हमारे घर के मसालों में लहसुन का उपयोग ज़्यादा करते हैं, तो आप इस ट्रिक्स का उपयोग कर सकते हैं, क्योंकि नेल्स इतने बेकार ख़राब हो जाते हैं और कभी-कभी इसके जो पार्टिकल्स होते हैं वो नेल के अंदर फंस भी जाते हैं। तो आप इस टिप्स को ज़रूर फॉलो कीजिएगा और अपना जो अनुभव है, एक्सपीरियंस है, मेरे साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि मुझे आपके कमेंट की बहुत ज़्यादा वेट होती है कि आपको मेरा ये वीडियो कैसे लगा, पर्सनली इसमें से कौन सी टिप्स और tricks आपके काम आई या काम आने वाली है या आपको अच्छी लगी, और साथ ही साथ आपको कौन सी tips and tricks आती है वो भी आप मुझे बताएंगे तो मैं वीडियो में ज़रूर लेकर आऊँगी, क्योंकि एक दूसरे की हेल्प से ही मैं भी यहाँ वीडियो लेकर आती हूँ। घर में कोई बड़ा हो उनसे पूछकर जो भी जानकारी मिलती है वो आपके सामने मैं लाती हूँ। दोस्तों आते हैं अगले टिप्स के ऊपर। हमारे मटर छिल छिल गए हैं, अब मटर के छिलकों को क्या हम फेंक दें? हम फेंक ही देते हैं, हम सारी वेस्टेज चीज़ों को फेंक ही देते हैं वेस्ट समझकर। लेकिन अगर आप भी गार्डनिंग का शौक़ रखते हैं, आपके घर में भी हरे पेड़ पौधे हैं, पेड़ पौधे लगाए हुए हैं, तो आपको क्या करना है, इसको पानी में भिगो देना है। कम से कम 24 घंटे पानी में इसे भिगो कर रख देना है और भिगोने के बाद 24 घंटे बाद आप इसे छान ले और उस पानी को आप पौधों के गमलों में डाल दे। पौधों को, पौधों को पूरा टॉनिक मिलेगा। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।